नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं राधिका। जम्मू और कश्मीर के Udhampur में महिलाओं को कोरोना वैक्सीन लगाने के लिए विशेष पिंक बूथ स्थापित किया गया है। इस बूथ पर केवल महिलाओं को वैक्सीन लगाई जाएगी। पिंक बूथ लगाने का उद्देश्य स्थानीय महिलाएं बिना किसी झिझक के वैक्सीन लगवाएं और वैक्सीन लगवाने के लिए उन्हें प्रोत्साहित करना है। खास बात यह है कि स्वास्थ्य विभाग ने इस बूथ को विशेष तौर पर सजाया भी है। इंटीरियर को कलर कोऑर्डिनेटेड के साथ एक ऑल पिंक थीम रखा गया है। इसके अंदर पर्दे भी पिंक रंग के लगाए गए हैं, जो इसे एक आकर्षक लुक दे रहा है।
मैं यहाँ सैला तालाब की रहने वाली हूँ और यहाँ पे मैं सेकेंड डोज लगवाने आई हूँ एंड यहाँ का एटमॉस्फेयर बहुत ही कंफर्टेबल है। पहले मतलब बहुत हौच पौच था, बट अब क्या है कि यहाँ पे वुमेन के लिए डिफरेंट कॉर्नर है, सो हम बहुत ही कंफर्टेबल फील कर रहे हैं यहाँ पे आके।
वहीं जिला अस्पताल के मेडिकल सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर विजय रैना ने कहा कि पिंक बूथ पहल का उद्देश्य महिलाओं और लड़कियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए आराम से टीकाकरण करने का है। उन्होंने कहा, बड़े पैमाने पर चल रहे टीकाकरण अभियान के कारण विशेष रूप से बच्चों के साथ महिलाओं को अपना टीकाकरण करवाने के लिए कतारों में खड़ा रहना पड़ता है और उन्हें कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसलिए महिलाओं के लिए ये खास बूथ बनाया गया है।
ये जो हमने पिंक बूथ बनाया है, ये कंसेप्ट हमारे दिमाग में था कि हम देख रहे थे कि जो आजकल हमारी फीमेल बच्चियाँ आ रही हैं या जो 18+ में है और जहाँ यंग फीमेल जिनके बच्चे साथ होते हैं, जो उनको बहुत प्रॉब्लम होती थी यहाँ पर आगे पीछे में लटकने, लाइन में लगने की, क्योंकि बहुत ज़्यादा वैक्सीनेशन हो रही है। तो इस चक्कर में हमने ये सोचा कि एटलीस्ट क्यों ना हम लोग इनको एक थोड़ा सा हैसल फ्री कर दे, इनका वैक्सीनेशन ईजी हो और इनका एक स्पेसिफिक कैबिन बने जहां ये आराम से अपने कंफर्टेबली पर्दे के पीछे जैसे मर्जी अपने इंजेक्शन लगवा के अपने से। तो इस आइडिया के साथ मैंने डिप्टी कमिश्नर हमारी मैम इंदु चिब मैम से बात की, तो उसने ओके करके हमने ये अपना रूम बनाया।
Vaccination के लिए बच्चों के साथ आने वाली महिलाओं, गर्भवती महिलाओं को काफ़ी परेशानी होती थी। कई बार उनको परेशानियों और असहजता का सामना करना पड़ता है। ऐसे में विशेष पिंक बूथ को स्थापित किया गया है और इससे महिलाओं को वैक्सीन लगवाने में सुविधा हो रही है। साथ ही महिलाएं बिना हिचकिचाहट और असुविधा के वैक्सीन की डोज ले रही हैं। बता दें कि इस खास सेंटर पर सभी महिला कर्मचारियों को तैनात किया गया है ताकि रजिस्ट्रेशन और टीकाकरण जैसी प्रक्रियाओं को महिलाओं के लिए आसानी से सुनिश्चित किया जा सके और महिला लाभार्थियों को सेफ फील हो। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।